MSc entomology के बच्चों, हमने एप्टेरिगोट्स के बारे में पढ़ा, उसके सभी ऑर्डर्स के बारे में पढ़ा। उसके बाद में एक बहुत इम्पोर्टेंट ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। ऑर्थोप्टेरा और लेपिडोप्टेरा हमारे एंटोमोलॉजी के बच्चों के लिए अच्छी इम्पोर्टेंट ऑर्डर है। आज हम लेपिडोप्टेरा में बात करते हैं। इसके अंदर आपने देखा होगा कि मॉथ्स और बटरफ्लाइज आप सभी ने देखा है, ये इसके अंदर आते हैं। Lepidopteran term arise from the two Greek words, lepido mean scales, ptera मतलब विंग्स। वे विंग्स या वे एनिमल्स जिनकी बॉडी के ऊपर स्केल्स पाए जाते हैं और डस्ट लाइक होते हैं, जब इनको हैंडल किया जाता है तो हमारे फिंगर्स के ऊपर ये आ जाते हैं और ये ब्रिलियंट कलर में होते हैं और सोवी पैटर्न में होते हैं। और इस सोवी पैटर्न के कई कारण कई बार ये मिमिक्री भी शो करते हैं, जिसके अंदर ये अपने प्रेडेटर से बच पाते हैं। और जनरली पेपिलियोनिडी फैमिली होती है, उसमें नॉच लाइक स्ट्रक्चर होता है पीछे की साइड में, एब्डोमेन की तरफ में, जिसको प्रेडेटर ये समझता है कि ये इसका एंटीरियर पार्ट है, हेड वाला पार्ट है, तो वो बैक साइड से, यानी ओरिजिनली तो हेड की तरफ से आता है, लेकिन वो ये सोचता है कि मैं पीछे से जाता हूँ, इससे पता नहीं चलता। और उस वक्त बड़ी लार्ज कंपाउंड आई इसके ऊपर होती है, जिससे वो उसको आराम से देख पाते हैं और बच जाते हैं। ये जो स्केल्स हैं पूरी एंटायर बॉडी के ऊपर पाए जाते हैं और ये मैक्रोट्राइकिया है, स्केल्स मॉडिफाइड ट्रैकिया है ये। और कंपाउंड आई बहुत बड़ी लार्ज बड़े बड़े साइज में होती है और mostly occupied the most portion of the head capsule. और दो ओसिलाई इनके ऊपर पाई जाती है जो भी स्केल्स के द्वारा ढकी रहती है। इनकी लेपिडोप्टेरन्स को इनकी पोटेंसी इनकी लार्वी की ज़्यादा है। इनके लार्वी बड़े डिस्ट्रक्टिव फॉर्म में दिखाई देते हैं, वो कई बार हॉरेबल होते हैं, देख करके डर लगने लग जाता है। और आपने जो प्लांट्स और के बारे में देखा होगा कि जब हम सब्जियां वब्जियाँ धो रहे होते हैं तो कुछ हमारे छोटे छोटे फॉर्म्स के रूप में कैटरपिलर आ जाते हैं। ये मोस्टली लेपिडोप्टेरन्स के होते हैं क्योंकि ये फाइटोफेगस नेचर में होते हैं और इनके एडल्ट के बजाय लार्वी ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं। लार्वी इनकी फाइटोफेगस नेचर की हैं और सीरियस पेस्ट हैं ये। कल्टिवेटेड जो हमारी ये उगाते हैं हम खेतों में, उनके ऊपर ये पाए जाते हैं। और इनके जो एडल्ट्स हैं सेक्सुअली प्रोड्यूस करते हैं, ओविपोरस होते हैं और ये एग्स अपने होस्ट प्लांट के ऊपर या उसके नियर देते हैं, जिससे लार्वा मर्ज होकर के इसमें से एग से मर्ज होकर के लार्वी निकलेंगे कैटरपिलर, और they can feed on the होस्ट प्लांट और उसके ऊपर ये पाए जाते हैं। इनके जो मैंडिबल्स होते हैं वो रूडिमेंट्री होते हैं, कई बार एब्सेंट भी होते हैं। इनके जो लार्वी है, सांप फ्लाई के लार्वी और लेपिडोप्टेरन के लार्वी आपस में बहुत रिजेम्बलेंस रखते हैं, लेकिन सांप फ्लाई और लेपिडोप्टेरन के जो लार्वी है उनमें थोड़ा डिफरेंस है कि सांप फ्लाई के अंदर फाइव पेयर से ज़्यादा प्रोलेग्स पाए जाते हैं और लेपिडोप्टेरन के अंदर जो प्रोलेग्स होते हैं उसमें crochet like, hook like structure मिलते हैं, लेकिन सॉफ्लाई के जो लार्वी है उसके अंदर वो नहीं मिलते हैं। और एक खास बात ये होती है कि इनके जो माउथ पार्टिंग है च्यूइंग टाइप और सकिंग टाइप के हैं, जो गैलिया और मैग्रीपल्प के बारह तीन चैनल के मिलने से आपस में फ्यूज सुपर इम्पोज होने से बनते हैं, जिससे ये प्लांट को शक करते रहते हैं। और ये सेल से आगे जो टिप होती है प्रोबोसिस की, उस पर डेंटिकल्स भी पाए जाते हैं। In with the help of denticles it can puncture the plant cells. और इसके क्लासिफिकेशन में फ्रीनेटी और जुगेटी यानी जो फोरविंग और हाइंड विंग है आपस में जो मुंह जब उड़ते हैं तो कैसे एक दूसरे से यूनाइटेड होते हैं, उसके बेस पे इसका क्लासिफिकेशन आगे होने जाएगा। आज हम इसके बारे में इतना ही पढ़ रहे हैं।